Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर नंबर टू, और ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है। यहाँ पे हमको सारी बातें जो joints हैं हमारी बॉडी में बोन को लेकर के उसके बारे में बातें होने वाली हैं, उसका क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, टाइप्स, मूवमेंट एंड डिसऑर्डर, ये चार चीजें अपने कोर्स में हैं joints को लेकर के। तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग classification and types of joints. Joints तो मेरे ख्याल से पता ही है, जहां पर दो हड्डियां आकर के जुड़ती हैं, ठीक है, जो जोड़ होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, जॉइंट कहते हैं। तो सिंपल सी बात कह रहा है, a joint is defined as a connection. Joint क्या है? एक कनेक्शन है बिटवीन टू बोन्स। दो बोन्स के बीच में जो कनेक्शन होता है उसको जॉइंट कहते हैं in the skeletal system. Okay, joint can be classified by the type of the tissue, है ना, टिश्यू के टाइप के हिसाब से हम लोग उसे क्लासिफाई कर सकते हैं, जैसे कि फाइब्रस, फाइबर का बना हुआ है, कार्टिलेजिनस, कार्टिलेज का बना हुआ है, या साइनोवियल, जहां पर फ्लूइड फिल्ड कैविटीज होती है, जहां पे फ्लूइड्स पाए जाते हैं, है ना, साइनोवियल फ्लूइड जो होता है दो जॉइंट के बीच में, देखेंगे अभी उसको। या by the degree of movement permitted, कि कितना अलाउड है मोशन। सिनएथ्रोसिस बिल्कुल अलाउड नहीं होता है, एम्फीएथ्रोसिस थोड़ा बहुत अलाउ होता है, और डायएथ्रोसिस यहां पर जैसे हमारी कोहनी है फ्रीली मूव कर सकती है, तो ये डायएथ्रोसिस में आ जाता है। तो टिश्यू किस टाइप के टिश्यू से बना हुआ है या किस कितना मूवमेंट है, कितना मूवमेंट हो सकता है, उसके हिसाब से हम लोग इसको डिवाइड कर लेते हैं। Okay, in this article we shall look at the classification of joint in the human body. तो यहां पर हम लोग क्या ले रहे हैं, ये लाइन की जरूरत नहीं थी वैसे, ये जो आर्टिकल है मतलब इस चैप्टर में हम लोग जो ह्यूमन joints है उसके क्लासिफिकेशन की बात करने वाले हैं। Classification by types of tissue की बात करें तो फाइब्रस, कार्टिलेजिनस और synovial. Bones connected by fibrous tissue, ठीक है, डिटेल में जाएंगे इसके हम लोग। Bones connected by cartilage, ligament, tendons, यही पढ़े थे हम लोगों ने कभी, वैसे कार्टिलेज होते हैं, ठीक है ना। देन साइनोवियल आर्टिकुलेटिंग सरफेस, जहां पे दो जॉइंट आके जुड़ रहे हैं, आर्टिकुलेट हो रहे हैं, enclosed within a fluid filled joint capsule. यानी कि यहां पर होता क्या है, मान लो ये एक जॉइंट, ठीक है, और ये एक हिस्सा है, तो यानी कि एक बोन ये है, एक बोन ये है, तो एक यहां पर इस तरह से ना कैविटी रहती है, इस तरह से ये पैक रहते हैं और इनके बीच में यहां पर फ्लूइड भरा रहता है। क्या भरा रहता है? यहां पर एक फ्लूइड रहता है, एक पानी जैसी चीज रहती है, जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं, साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जो एक तरह से ग्रीस का काम करता है, चिकनापन बनाए रखने में हेल्प करता है। क्लियर है बातें? Okay, now on the basis of degree of movement, कितना डिग्री कोई जॉइंट मूव कर सकता है। सिनएथ्रोसिस इमूवेबल, मूव ही नहीं करेगा। जैसे कि जो जॉइंट हमारे सर में होते हैं खोपड़ी के अंदर, वो बिल्कुल मूव नहीं करते हैं। Amphiarthrosis slightly movable and diarthrosis freely movable. तो नाम पक्का याद रखेंगे, ठीक है ना। आगे आते हैं फाइब्रस जॉइंट के बारे में बात करते हैं हम लोग। फाइब्रस जॉइंट है, fibrous joint is where the bones are bound by a tough fibrous tissue. Bone जहां बाउंड होती है, जुड़ी हुई होती है एक हार्ड टफ फाइब्रस टिश्यू से। These are typically joint that require strength. ये वो जॉइंट होते हैं जहां ताकत की और stability over a range of movement. Stability मतलब वो चीज मूव ना करे, मतलब तुम्हारा सर को ऐसे पिचका रहा है तो सर की हड्डी ऐसे मूव ना करे, अदरवाइज ब्रेन डैमेज हो सकता है। तो ऐसी हड्डियां जहां पे हमें मोशन नहीं चाहिए, ताकत चाहिए कि वो जल्दी से मूव ना करें, तो वो क्या होता है, फाइब्रस टिश्यू से जुड़े हुए रहते हैं। जैसे कि हमारा दांत ले लें, दांत हिलता नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है ना, वो मूव नहीं होना चाहिए, मूव होगा तो टूट जाएगा, ठीक है। Fibrous joint can be further sub classified into sutures. अब हम लोग उसकी जो आ, उनकी जो पैक होने की टेंडेंसी वो किस तरह से ध-, मतलब जोड़ जुड़े हुए हैं, उसके हिसाब से हम इसे सूचर्स, गोम्फोसिस एंड सिंडेस्मोसिस तीन कैटेगरी में तोड़ सकते हैं। फाइब्रस की तीन कैटेगरी है, इमूवेबल joints की तीन कैटेगरी है। तीन तरह के जॉइंट ऐसे हैं जहां पर हड्डियां मूव नहीं करती हैं। सबसे पहले सूचर्स। सूचर्स जो हमारे देख रहे हो खोपड़ी के अंदर जो ये जॉइंट देख रहे हो, ये, ये मूव नहीं करते हैं, इनको हम लोग सूचर्स बोलते हैं, ठीक है। आर इमूवेबल जॉइंट जिसको हम सिनएथ्रोसिस भी कह सकते हैं, and are only found between the flat plate like bones of the skull, है ना, इस तरह फ्लैट होती है, आपस में जुड़ी रहती है इस तरह से, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं, ये कोरोनल सूचर है, इस वाले को हम लोग स्क्वैमस सूचर कहते हैं, इस वाले को हम लोग लैम्डॉइड सूचर कहते हैं। फिलहाल हमें इतना ध्यान रखना है, हमारे स्कल में जो जॉइंट पाया जाता है कौन सा होता है, फाइब्रस होता है, और फाइब्रस में भी कौन सी वैरायटी है, सूचर। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं। There is limited movement until the about twenty year of age. बहुत ही कम ना के बराबर मूवमेंट रहती है हड्डी में। बच्चे का सर जब छोटा होता है, बच्चा देखते हैं सब पिचकता सा हल्का सा ना मोशन रहता है, ठीक है। After which they become fixed, बीस साल के बाद तक बिल्कुल ही फिक्स हो जाते हैं और इमूवेबल हो जाते हैं। They are most important in birth, है ना, बर्थ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि यही जब जॉइंट होते हैं, जब बर्थ, बच्चा बर्थ ले रहा होता है तो सर का जो शेप होता है थोड़ा सा चेंज भी हो जाता है, ठीक है। They are most important in birth as at that stage the joints are not fuse. जिस समय बच्चा पैदा होता है उस समय ये जॉइंट फ्यूज नहीं होते पूरी तरीके से, जुड़ते नहीं है पूरी तरीके से। Allowing deformation of the skull as it passes through the birth canal, ठीक है ना। जब वो बर्थ कैनाल से आ रहा होता है तो डिफॉर्मेशन हो सकता है, वो क्या है, सर थोड़ा बहुत पिचक भी सकता है, वापस से अपने रिफॉर्म भी हो जाता है। ये वाला बच्चे का सर पिचकता हुआ सा होता है, देखा ना, बच्चे के सर के लिए तो एक खास सरसों वाली तकिया बनाई जाती है बच्चे का सर शेप में रह करके, ठीक है। तो खैर ये अपने मतलब का नहीं है, हमको क्या चीज ध्यान रखनी है, फाइब्रस में सूचर, सूचर कहां पाए जाएंगे, अपने स्कल में पाए जाएंगे।
क्लियर है? आगे आते हैं। गॉम्फोसिस। अब ऊपर में क्या था, यहां पर जो था, यहां पर आमने सामने ऐसा ऐसा जॉइंट था। अब जो गॉम्फोसिस है इसमें क्या है, इस तरीके से है, है ना, जैसे देख सकते हो ये इस तरीके से ये है और इसके बीच में आकर के ये जॉइंट फंसा हुआ है, तो ये हो गया गॉम्फोसिस। इसमें भी दांत हिलेगा नहीं, ठीक है। ये टूथ हो गया, ये मैंडिबल हो गया और एक गॉम्फोसिस जॉइंट, ये एक तरह का सीमेंटिंग मटेरियल जिसके अंदर आके धंसा हुआ है। तो gomphosis are also immovable joint, they are found where the teeth articulate, articulate मतलब जुड़ता है विद द सॉकेट, ये सॉकेट है, इसके अंदर टीथ आकर के ऐसे लगा हुआ है in the maxilla upper teeth और मैंडिबल लोअर टीथ। ये ऊपर वाला मैक्सिला होता है इसमें धसे हुए और नीचे वाला मैंडिबल होता है इसमें भी धसे हुए, ठीक है। तो गॉम्फोसिस हो गया जिसमें सॉकेट इस टाइप का जॉइंट जिसमें कोई चीज आगे धस गई है। The tooth is bound into the socket by the strong periodontal ligament. यहां पे जो वो होते हैं वो स्ट्रॉन्ग लिगामेंट्स होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से वो स्ट्रांगली पकड़ में आ जाता है, ठीक है। ओके, सिंडोस्मोसिस। अब सिंडोस्मोसिस की बात करें हम लोग तो जरा यहाँ गौर से देखते हैं हम लोग, जो हमारे हाथ की हड्डियां आप तो अच्छे से जानते हो, ये रेडियस और ये अल्ना, क्या ये हड्डियां आपस में ऐसे हिल सकती हैं क्या? नहीं, ये हमेशा आपस में साथ में रहती हैं। यानी कि यहां पर जो इनका ये जोड़ देख रहे हो, ये वाला जो इनकी जो जोड़ है ये, डेट इज सिंडोस्मोसिस। इस जोड़ को हम लोग क्या कहते हैं, सिंडोस्मोसिस कहते हैं। तो, अ, सिंडेस्मोसिस आर स्लाइटली मूवेबल, ये बहुत ही हल्के से मूवेबल होते हैं और एम्फीएथ्रोसिस होते हैं। कैसे है ये? एम्फीएथ्रोसिस है। They are comprised of bones held together by an intraosseous membrane. ऐसी मेम्ब्रेन है जो हड्डियों के बीच में उनको जोड़ती है। The middle radius ulnar joint, ये radius ulnar joint and middle tibiofibular. Tibia fibula कहां जाता है? घुटनों के नीचे जो दो होते हैं टीबिया फिब्यूला, उनके बीच में जॉइंट होता है। Are examples of the syndesmosis joint. बात समझ में आ रही है? क्या करोगे यहां पे पता है ना, मैं हमेशा बताता हूं, जॉइंट लिख करके, ठीक है, इस तरह फ्लो चार्ट बना लोगे, ठीक है ना, और उसमें फिर लिखते चले जाओगे, कैटेगरी कैटेगरी करते चले जाओगे। एक बार जब ये टेबल बनके तैयार हो जाएगी तो याद करना आसान होगा। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? ओके, सिंडोस्मोसिस हो गया हमारे पास। नाउ कार्टिलेजिनस। कार्टिलेज क्या होता है? जहां पर कार्टिलेज की हेल्प से कोई चीज जुड़ी हो, ठीक है। तो देखते हैं जरा यहां पर क्या है। तो क्या कह रहा है, in cartilaginous joint the bones are united, जुड़े होते हैं, यूनाइट जुड़े होते हैं बाय फाइब्रो कार्टिलेज, फाइबर और कार्टिलेज या हायलिन कार्टिलेज। ध्यान रखना, joints ऊपर कौन सा था, फाइबर का था, यहां फाइबर और कार्टिलेज दोनों से मिलकर के बना हुआ है। There are two main types of cartilaginous joint. वो खत्म हो गया फाइब्रस वाला, ये कौन सा आ गया, कार्टिलेज आ गया, पॉइंट नंबर टू, ठीक है, पकड़ते रहना, पकड़ते रहना, ठीक है, ए बी सी भूल जाओगे नहीं तो तुम लोग। फाइब्रस जॉइंट की तीन वैरायटी, ठीक है ना, सूचर्स, गैम्फोसिस और सिंडोस्मोसिस। सूचर, गॉम्फोसिस, टीथ और सिंडोस्मोसिस ये पढ़ लिया, ठीक है ना। नेक्स्ट अपने पास क्या है? कार्टिलेजिनस, फाइब्रस कार्टिलेजिनस, और तीसरी वैरायटी क्या है? साइनोवियल। क्लियर है? फोकस रहो यहां पर। ओके, तो यहां पे दो वैरायटी हमारे पास, सिनकॉन्ड्रोसिस प्राइमरी कार्टिलेजिनस और सिम्फाइसिस सेकेंडरी कार्टिलेजिनस। तो सिनकॉन्ड्रोसिस की बात कर लें अगर हम लोग, तो यहाँ पे छोटा सा सीधे एग्जांपल से बात समझने की कोशिश करें अगर हम लोग, तो जो हमारे जो ये जो होती हैं छाती की हड्डियां होती हैं, है ना, ये आकर के यहाँ पर जो ये जो वाले जो जॉइंट है ये, ठीक है ना, ये वाले जॉइंट जो होते हैं कार्टिलेजिनस जॉइंट होते हैं और ये सिनकॉन्ड्रोसिस होते हैं। और यहीं पे अगर हम लोग हिप वाले पे चले जाए तो ये वाला जो जॉइंट था, ये दो बोन आपस में आके यहाँ जुड़ी हुई थी, प्यूबिक सिम्फाइसिस कहते हैं इसे। क्या कहते हैं? प्यूबिक सिम्फाइसिस। क्लियर है? तो ये सिम्फाइसिस में आ गया। आ, दो वर्टिब्रल डिस्क, वर्टिब्रल कॉलम के बीच में जो डिस्क वाला जॉइंट होता है वो भी किस में आता है? सिम्फाइसिस में आता है। दोनों डिफरेंस क्या है वो समझ लेते हैं। जो लॉन्ग बोन्स होती हैं, ठीक है ना, उसमें जो एपिफाइसियल प्लेट, ये जो एक जॉइंट सा रहता है यहाँ पर, ठीक है, तो ये कार्टिलेज की लाइनिंग से रहती है। अब इसको समझ लेते हैं अंतर क्या है। These joints are again कैसे हैं? इमूवेबल और सिनाथ्रोसिस है, इमूवेबल और सिनाथ्रोसिस है। An example of synchondrosis is joint between the diaphysis and epiphysis of a growing long bone. जो बोन लंबी हो रही होती है, ठीक है ना, उसका डायफाइसिस और एपिफाइसिस, बिटवीन डायफाइसिस, एपिफाइसिस और डायफाइसिस, ठीक है ना, तो इसके बीच का जो सेगमेंट होता है। याद है हड्डियों के पार्ट भूल गए, एपिफाइसिस, डायफाइसिस, मेटाफाइसिस, नाम याद रखना, इसमें ये बड़ा कंफ्यूजन रहता है, ठीक है। आगे आते हैं। नाउ सिम्फाइसिस, सिम्फाइसिस का एग्जांपल ये है हमारे पास। Symphyseal joints are where the bones are united by a layer of fibrocartilage, ठीक है, they are slightly movable amphiarthrosis. ये कैसे हैं? एम्फीएथ्रोसिस है, ये बिल्कुल ही सिनएथ्रोसिस है, बिल्कुल मूव नहीं करेंगे, यहाँ हल्का फुल्का मूवमेंट हो सकता है। एग्जाम्पल इंक्लूड प्यूबिक सिम्फाइसिस, ये बता दिया मैंने, pubic symphysis, joint between the vertebral bodies, दो वर्टिब्रल बॉडी के बीच में जॉइंट होता है, ये भी क्या है? सिम्फाइसिस है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए, साथ साथ में एक्सप्लेनेशन तो हमें आना ही चाहिए। तीसरी कैटेगरी आती है साइनोवियल जॉइंट। देखो <coughs> यहां डिटेल में हम बात कर रहे हैं, एक हड्डी ये है, एक हड्डी ये है। जो लोग नॉनवेज खाते हैं, जिनको लेग पीस पसंद है, ठीक है, मैं भी खाता हूं इसलिए बता रहा हूं मैं, ठीक है, तो वो देखो लेग पीस के ऊपर एक क्रंची क्रंची जैसा रहता है, है ना, वो तो वो चीज जो होती है, ये ये रहा ये वाला पार्ट, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ये होती है कार्टिलेज। एक कार्टिलेज यहां होती है, एक कार्टिलेज नीचे वाले पे होती है। तो दो हड्डियां कभी भी आपस में डायरेक्टली नहीं टकराएंगी। अगर ये दो हड्डियां आपस में टकराएंगी, ये कार्टिलेज यहां पर क्या हो जाए, अगर डिस्ट्रॉय हो जाए किसी वजह से, तो दो हड्डियां आपस में टकराएंगी और दर्द होगा, कंडीशन आ जाती है आर्थराइटिस वाली डिसऑर्डर में देखेंगे। तो फिलहाल समझो एक हड्डी ये है, एक हड्डी ये है, ये इसका एंड आ गया, ठीक है, ये इसका एंड आ गया। इसके एंड पर यहाँ क्या रहेगा, इसके एंड पे कार्टिलेज रहेगा, इसके एंड पे कार्टिलेज रहेगा, और ये एक पूरा चैम्बर बंद कमरे की तरह रहता है, ठीक है ना। ये लिगामेंट्स होते हैं, है ना, लिगामेंट्स बोन से बोन को जोड़ने वाले लिगामेंट, मसल से बोन को जोड़ने वाले टेंडन्स, याद आ रहे हैं। तो एक तरह से इलास्टिक टाइप का रहता है, अंदर कमरा बंद हो जाता है, इसके अंदर भरा हुआ है साइनोवियल फ्लूइड, ठीक है ना, इसे हम साइनोवियल कैविटी, ये कैविटी बन गई अंदर, यहां पे फ्लूइड भरा हुआ है जो एक तरह से ग्रीस का काम करता है। किसका काम करता है? ग्रीस। ये इसके अंदर साइनोवियल फ्लूइड भरा हुआ है, ये सब ध्यान रखना अभी, ठीक है ना। फ्लूइड के बाहर एक मेम्ब्रेन पाई जाती है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, साइनोवियल मेम्ब्रेन कहते हैं, और उसके ऊपर एक और परत पाई जाती है, इसे हम फाइब्रस कैप्सूल कह देते हैं। बात समझ में आ गई? तो ये इस टाइप के जॉइंट कहां कहां मिलेंगे, एक ये वाला आ गया अपना, एक ये नी वाला आ गया, खासकर नी वाला बड़ा फेमस है ये। तो जहां जहां पे साइनोवियल फ्लूइड पाया जाता है वो सारे जॉइंट किस कैटेगरी में आते हैं, साइनोवियल joints के अंदर आते हैं, और ये फ्रीली मूव कर सकते हैं क्योंकि यहां ग्रीस है आराम से, ठीक है ना। क्लियर है बातें? यही अभी जब डिसऑर्डर में पढ़ेंगे तो यही जॉइंट अभी वापस काम में आएगा, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। क्या रहा, a synovial joint is defined by the presence of, synovial joint को हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं, presence of fluid filled joint cavity. एक कैविटी होती है, फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है, content within a fibrous capsule. एक फाइब्रस कैप्सूल होता है, उसके अंदर कैविटी होती है, उसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है, फ्लूइड होगा वहां पे, फ्लूइड, ठीक है ना। They are freely movable, diarthrosis होते हैं, फ्रीली मूव कर सकते हैं, and are the most common type of joints found in the body. बहुत ही कॉमन, पूरी हमारी पूरी बॉडी देखो, जहां जहां हमारा मोशन हो रहा है वहां हर जगह क्या रहेगा, यही पाया जाएगा। Synovial joints can be sub classified into several different types depending on the shapes of their articular surface and the movement permit. हम इसको फर्दर कई टाइप से कई वैरायटी में डिवाइड कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। कौन सी है वो कैटेगरी? तो ये देखो, types of synovial joint, ball and socket joint. Ball and socket, ऐसा सॉकेट होगा जैसे कि अपना ये है यहाँ पर, ठीक है ना, ये ग्लिनॉइड कैविटी होती है स्कैपुला वाली, इसके अंदर ऐसे आकर ये हड्डी फंसी हुई है, ठीक है ना। एक हमारा हिप जॉइंट हो गया, ये हिप जो हमारे पैर चलाते हैं, तो जहां पे ये एक हो गया बॉल एंड सॉकेट, एक हो गया एलिप्सॉइड रिस्ट, है ना, ये एलिप्सॉइड इस तरह से घूम रहा है। हिंज जॉइंट, ये बस ऐसे एक साइड का मूवमेंट रहेगा, हिंज पीछे नहीं जा सकता, तो हिंज जॉइंट आ गया, ठीक है। ये अपना नीचे वाला नी भी क्या हो गया, नीचे वाला पैर का है वो भी ऐसे आ सकता है, पीछे जाएगा मतलब पैर हमारा, लेकिन आगे से ऐसे नहीं उठेगा। फ्लैट जॉइंट, रिस्ट आ गया यहां पर। देन आगे आते हैं सैडल जॉइंट, थंब आ गया, इसमें क्या रहेगा, ऐसे ऐसे ये गोल घूम रहा है, ठीक है, और ये इस तरह से रहता है, इसको क्या कहते हैं, सैडल जॉइंट कहते हैं। इसमें क्या हो सकता है, पूरा इस तरफ नहीं आ सकता, ये केवल ये और ये इस तरह का मोशन रहेगा। Then pivot joint, radio ulnar, जो रेडियस अल्ना होती है इनके बीच का जो मोशन होता है वो क्या कहता है, पाइवट, फिक्स है, एक खास उसमें ही रहता है, ऐसे हम घुमाएंगे तो जो ये हड्डियां हैं, अभी देखो दिखाएंगे, दिखाऊंगा मैं, एक के ऊपर एक आ जाती है, ऐसे मूव कर रहे हैं ये, तो हड्डियां एक के ऊपर एक आती हैं, लेकिन पूरी तरीके से रोटेट नहीं करेंगी, तो ये पाइवट जॉइंट आ जाता है। तो इस तरीके से हम अलग अलग कैटेगरी में joints को डिवाइड कर सकते हैं। उनके एग्जाम्पल हमें याद रखने हैं। Ball and socket, hip and shoulder बड़े कॉमन है, एलिप्सॉइड में रिस्ट, हिंज में नी और एल्बो, फ्लैट जॉइंट में रिस्ट, सैडल जॉइंट में थंब, पाइवट में रेडियो अल्नर, ठीक है ना। अब देखो बॉल एंड सॉकेट की पहचान क्या है, यहां पे फ्लेक्शन और एक्सटेंशन दोनों हो सकता है। फ्लेक्शन और एक्सटेंशन का मतलब क्या है, देखो एक्सटेंशन का मतलब क्या है, ये हो गया खिंचाव और ये वापस आ गया। तो अभी हम देखेंगे और डिटेल में, ये चीज फ्लेक्शन और एक्सटेंशन कहलाता है, ठीक है। इस तरीके से ये बीच की लाइन है, आगे और ये पीछे, ठीक है। उसके बाद एबडक्शन और एडक्शन एंड एबडक्शन। तो ये देखो एबडक्शन, जब हम लोग ने हाथ ऊपर उठा लिया ये वाला मोशन, और जब हम हाथ वापस लिया है ये वाले मोशन भी हो रहे हैं। तो कौन से जॉइंट, ये जो जॉइंट होते हैं बॉल एंड सॉकेट, ये हर एक टाइप का मोशन कर सकता है। एक्सियल रोटेशन, एक तरफ जुड़ा हुआ है, इस तरह हाथ घुमा सकते हैं हम लोग, ये एक्सियल रोटेशन आ गया, ठीक है ना। और सरकमडक्शन, ठीक है ना, ये पूरा इस तरह पूरा गोल सर्कल बना रहे हैं हम लोग, तो पूरा सरकमडक्शन आ गया। तो बॉल यही काम हम इसके साथ भी कर सकते हैं, हिप के साथ। अब हिप का हम लोग बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन पूरे टांग को हम गोल घुमा सकते हैं, ठीक है ना। एलिप्सॉइड जो होगा वो केवल तीन टाइप का दिखाया गया, यहाँ पर एक्सियल नहीं होगा, रिस्ट है ना, यहाँ पर देखो रिस्ट में क्या है, केवल ऐसे और ऐसे, ठीक है। अब एबडक्शन जैसे ये है, ऐसे आ गया, ऐसे आ गया, ऐसे आ गया, ऐसे आ गया, और सरकमडक्शन पूरा गोल घूम रहा है, ठीक है। हिंज में केवल फ्लेक्शन और एक्सटेंशन होगा, इसमें हम गोल नहीं घुमा सकते। फ्लैट जॉइंट में फ्लेक्शन एक्सटेंशन होगा और एक्सियल रोटेशन होगा, <coughs> ठीक है। सैडल जॉइंट में भी एक्सियल रोटेशन नहीं है, और पाइवट में भी, पाइवट में केवल क्या है, एक्सियल रोटेशन है, जो कि रेडियल अल्नर के अंदर आते हैं। तो ये थोड़ी सी क्या है, अपने पास थोड़ा सा याद करने वाली चीज है, फ्लैट जॉइंट में कौन आता है, किस टाइप का रोटेशन दे रहे हैं, ये बात समझ में आ रही है। ये मैंने कुछ मोशन के टाइप, मूवमेंट के टाइप है, ये एबडक्शन, एडक्शन, ये टाइप्स ऑफ मूवमेंट है, इसको डिटेल में पढ़ेंगे अभी इसके जस्ट बाद। तो देखो ये हमारे पास एक्सियल रोटेशन आ गया, हाथ को हम लोग ऐसे गोल गोल, पैर को ऐसे गोल गोल घुमा सकते हैं, ठीक है। समरी ऑफ जॉइंट क्लासिफिकेशन, अगर हम जॉइंट, जो समरी ऑफ जॉइंट को क्लासिफाई करें तो देखो तीन कैटेगरी में तोड़ सकते हैं, फाइब्रस, कार्टिलेज और साइनोवियल। टाइप की बात करें तो फाइब्रस में सूचर, सिंडोस्मिस और गोम्फोसिस आ सकता है, कार्टिलेजिनस में सिनकॉन्ड्रोसिस, सिम्फेसिस आ सकता है, और साइनोवियल में plane, hinge, pivot, condyloid, saddle और बॉल एंड सॉकेट आ सकता है। मोबिलिटी दे रखी है, कैरेक्टरिस्टिक दे रखी है, bone united by collagen fibre, fibrous में कोलेगन फाइबर होते हैं, यहां पे कार्टिलेज पाए जाते हैं, और साइनोवियल में फ्लूइड फिल्ड कैविटी होती है। तो ये चार्ट अगर अच्छे से याद कर लेते हो और जॉइंट के बारे में कोई चीज आती है ये चार्ट लिख के चले आते हो, पांच नंबर के लिए भी ये चार्ट पर्याप्त है, एक्स्ट्रा नहीं लिखना जॉइंट में। क्लासिफिकेशन अगर आता है तो पर्याप्त है क्लासिफिकेशन, इतना याद कर लोगे पर्याप्त है। क्लियर है, समझ में आ रही है बातें? ओके, आगे आते हैं।
अब मूवमेंट्स ऑफ जॉइंट, देखो अब थोड़ा सा मूवमेंट को समझना पड़ेगा, फिर इसकी डिटेल भी करेंगे हम लोग। देखो फ्लेक्शन, हाथ का जो हमारी बीच की लाइन है ना, मिड समझा हम लोग जानते हैं ना, इस तरह से ये, ये इस तरह से ऐसे उठाया फ्लेक्शन, ये पीछे ले गए हाथ को एक्सटेंशन, ठीक है ना, ये पीछे ले गए एक्सटेंशन, ठीक है, ये पैर को ऊपर उठाया फ्लेक्शन, ठीक है, पैर को वापस लेके आए एक्सटेंशन, सर को आगे झुकाया फ्लेक्शन, पीछे घुमाया एक्सटेंशन। बात समझ में आ रही है? और ये सब किसके अंदर आते हैं, ए एंड बी, ये सब क्या है, एंगुलर मूवमेंट है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन है ना, ये एंगल बना रहे हैं। क्या बनाता है ये देखो, ये 90 डिग्री हो गया, ये 180 डिग्री हो गया, जितना भी ये एंगल बनता है इनको हम लोग क्या कहते हैं, एंगुलर मूवमेंट कहते हैं। अब कमर से ही झुक जाओ, फ्लेक्शन पीछे एक्सटेंशन। अब हाथ को तुम कैसे कर लो, ये हाथ को सामने से ऐसे ले जाओ और ऐसे लेके आओ, तो ये आ गया, ऊपर उठाओगे एबडक्शन, नीचे उठाओगे तो एड एडक्शन। सरकमम्यूटेशन, हाथ को ऐसे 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 चला रहे हो, ठीक है, सर को ऐसे देखा फिर ऐसे देखा, रोटेशन आ गया, ये रोटेशनल मोशन हो गया। देन पैर को देखो, पैर से ना हल्का सा ऐसे मोड़ दिया, फिर ऐसे कर लिया, लेटरल रोटेशन उस तरफ और मीडियल मिड लाइन है ना, पैर ऐसे था, बीच में मोड़ा, ये इस तरफ मोड़ा, तो उस तरफ मोड़ेंगे तो लेटरल रोटेशन, इस तरफ मोड़ेंगे तो मीडियल रोटेशन। थोड़ा सा याद करने वाली चीजें समझ लो केवल अभी। Okay, then pronation, radius rotate over ulna. ये देखो ये रेडियस अल्ना है, ये, ये एक दूसरे के ऊपर ऐसा है ना क्रॉस सा बना ले रही है ये। अब सुपिनेशन, जब ये वापस से मेरा हाथ, यानी कि जब मैंने हाथ ऐसे रखा फिर मैंने हाथ ऐसे किया, जब ऐसे करता हूं तो एक के ऊपर एक ही हड्डी क्रॉस से बनाती हुई नजर आती है। जब मैं अपने पैर को ऊपर उठाता हूं इस तरह से पंजे को, डॉर्सीफ्लेक्शन, जब नीचे की तरफ करता हूं तो प्लांटर फ्लेक्शन, है ना, फुटबॉल खेलते हो तो ऐसे ऐसे पैर चलाते हैं, तो ऐसे करेंगे तो इन्वर्जन, ऐसे वाला मोशन करेंगे तो एवर्जन। तो हर टाइप के मोशन का यहाँ पे जिक्र है। अब आगे आते हैं, जो मैंडिबल है तो इसको ऐसे करके मैं आगे करूं तो प्रोट्रैक्शन, पीछे करूं तो रिट्रैक्शन, ठुड्डी को नीचे करूं ठीक है तो डिप्रेशन, ऊपर करूं तो एलिवेशन, यह अंगूठे को ऐसे लेके आऊं अपोजिशन, वापस लेके आऊं तो रिट्रैक्शन, ठीक है। तो इस टाइप से, अच्छा रिट्रैक्शन यहाँ पर ये अपोजिशन है, इसका एक और नाम होता है, ये ऐसे करके लेके आना अंगूठे को, यहाँ पे मोशन होता है हड्डियों का, उसे हम क्या कहते हैं, अपोजिशन कहते हैं। बात समझ में आ रही है? अब इन्हीं सबको या तो लिख लो, ठीक है, इसकी समरी भी दे रखी है मैंने, या इसको आप थोड़ा सा डिटेल में करते हैं कि अगर आ गया लिखने को तो डायग्राम तो बनाओगे नहीं। फ्लेक्शन एक्सटेंशन समझ में आता है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन ऐसे याद रखोगे हाथ से। तो flexion and extension are movement that take place within a sagittal plane. याद है सैजिटल प्लेन या भूल गए? ये जो हमारा सैजिटल प्लेन था, है ना, ऐसे ऐसे करके हाथ चल रहा है ये, ठीक है। तो ये जो सैजिटल प्लेन ना, ये मिड सैजिटल होता है, साइड वाला होता है। सैजिटल प्लेन याद है, भूल गए भैया, याद कर लेना, इसको स्टार्टिंग में सैजिटल प्लेन कराया था, ठीक है ना। सैजिटल प्लेन के अंदर ही रहेगा, मतलब ये मेरा प्लेन है ना, तो इसी प्लेन में ये रहा मोशन मेरा, ठीक है। अब आगे आते हैं, And involve anterior and posterior movement of the body और लिम्स, एंटीरियर और पोस्टीरियर मूवमेंट, ठीक है ना, बॉडी और लिम्स का, शरीर का या हाथों का। For the vertebral column, vertebral column के लिए फ्लेक्शन, एंटीरियर फ्लेक्शन, आगे एंटीरियर हो गया, and, uh, and anterior forward, bending of the neck और बॉडी, चाहे सर आगे कर ले चाहे पूरी बॉडी आगे कर ले, फ्लेक्शन में काउंट होगी। While extension involve the posterior directed motion such as straightening from a flexed position और बेंडिंग बैकवर्ड, ऐसे हो रहे हैं। जो ऊपर डायग्राम था उसी को यहां लिख दिया है और कुछ नहीं है, केवल किसका इस्तेमाल हुआ है, एंटीरियर, पोस्टीरियर, सैजिटल, ये उन शब्दों का इस्तेमाल हुआ जो हम पहले सीख चुके हैं, ठीक है ना। पोस्टीरियर पीछे हो गया, एंटीरियर आगे हो गया, सैजिटल हमारा बीच में से जो कट लगता है वो सैजिटल हो गया। Lateral flexion as the bending of the neck और बॉडी टुवर्ड्स द राइट और लेफ्ट, ठीक है ना। लेटरल फ्लेक्शन ये राइट और लेफ्ट हम लोग घुमा रहे हैं। In the limbs flexion decreases the angle, limbs में क्या रहेगा, फ्लेक्शन डिक्रीजेज द एंगल और एक्सटेंशन इंक्रीज करेगा। बिटवीन द बोन्स, ठीक है ना, जब दो बोन्स हैं उसके बीच का एंगल, ये देखो ये एक बोन ये एक बोन ये, इसके बीच का एंगल डिक्रीज कर गया, ये दोनों के बीच का एंगल इंक्रीज कर गया, तो ध्यान रखेंगे फ्लेक्शन डिक्रीज करता है, extension increases the angle and straighten, uh, straighten the joint, joint को सीधा कर देता है, स्ट्रेटन मतलब सीधा कर देना, यहां बेंडिंग कर रहा है। बेसिक बेसिक बातें हैं, अगर चीजें समझने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है पॉज कर करके सोचते हुए फिर चलो यहां पर, ठीक है ना। बहुत बेसिक बेसिक बातें हैं, केवल यहां पर शब्दों का थोड़ा सा खेल है, शब्द थोड़े से नए लगेंगे तुम लोगों को। For thumb extension move the thumb away from the palm, ठीक है, of the hand within the same plane, इसी प्लेन में पाम से अलग लेके जा रहा है। While flexion bring the thumb back against the index finger, वापस लेके आ जाएगा, तो ये क्या कहलाएगा, फ्लेक्शन कहलाएगा, ठीक है। ये एक्सटेंशन हो गया इसका, ये इसका फ्लेक्शन हो गया। बात समझ में आ रही है, ठीक है। Flexion and extension movement are seen at the hinge, hinge मतलब अपना ये वाला जॉइंट हो गया, कॉन्डिलॉइड, कॉन्डाइलॉइड अपना ये वाला हो गया, सैडल जॉइंट आ गया, and ball and socket joint of the limb कहां कहां पाए जाते हैं, ये उसका एग्जांपल आ गया। ये ऊपर joints हमने देखे थे, बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो ये चीजें थोड़ा सा दिमाग में रखनी पड़ेंगी। Hyper extension is the abnormal और excessive extension of joint beyond its normal range of motion, thus resulting in injury. अब हाइपर एक्सटेंशन, ये हाथ अपना नॉर्मल ऐसा जा सकता है, गलती से पूरा मुड़ गया तो इंजरी आ जाएगी, चोट लग जाएगी, तो वो हाइपर एक्सटेंशन कहलाता है, है ना। कभी डॉक्टर बोले कि हाइपर एक्सटेंशन हो गया है, यानी कि जितना एंगल बनना चाहिए था उससे ज्यादा हो गया और चोट लग गई है, ठीक है। Hyper extension injuries are common at hinge joint such as the knee और एल्बो, यही तो होता है जहां झटका लग जाता है कई बार ऐसे करके, या नी पे झटका लग जाता है, ठीक है। Similarly hyper flexion is excessive flexion at the joint, बहुत ज्यादा फ्लेक्शन हो जाए, है ना, अब यहां पे ताकत लेके एकदम जोड़ दो तो भी यहां पर क्या है, चोट लग जाएगी।
ठीक है। नाउ एबडक्शन और एडक्शन, बात समझ में आ रही है? जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है वो लोग डायग्राम का फटाक से स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। एक तरफ दूसरा डिवाइस लेना पड़ेगा, उस डायग्राम को सामने रखते चलें और देखते चलें। क्लियर है? अब एबडक्शन और adduction, abduction and adduction motions occur within the coronal plane, ठीक है, जो कोरोनल प्लेन होता है, सैजिटल प्लेन था, ये कोरोनल प्लेन है, and involve medial lateral motion. Medial है ना ये, और लेटरल साइड का मीडियल से लेटरल मोशन, ठीक है ना। एबडक्शन एडक्शन हमने ये देखा था, इसमें एक ये वाला भी था, और सॉरी ये तो फ्लेक्शन एक्सटेंशन हो गया था, ये वाला है ना, बीच से ये वाला मीट, ये मिड हो गया और ये लेटरल हो गया। Okay, motion of the limbs, हाथ, आ, हाथ पैरों का, फिंगर का, टो का या थंब का, तीनों चीजें आ सकती हैं, चारों चीजें इसके अंदर। Abduction, move the limb laterally away from the mid line, ये मिड लाइन है, यहां से दूर ले गया। एबडक्शन, एडक्शन, एड, जोड़ देगा मिड लाइन में ला करके। Of the body, while adduction, add करना, is the opposing movement that bring limb, limb मतलब मैंने बताया ना हाथ या पैर, पैर की बात करेंगे तो पैर से सीधा रखा है और फिर पैर को ऐसे उठा लो, ठीक है, तो वो हो जाएगा एडक्शन। फिर पैर को जब वापस ले आओगे तो एडक्शन हो जाएगा। Bring the limbs towards the body और अक्रॉस द मिड लाइन, फिर वापस से मिड लाइन पे ले आना, वो एडक्शन कहलाएगा। For example, abduction is the raising the arm at the shoulder point, moving it laterally, ये लिया है शोल्डर पॉइंट पर, ठीक है, away from the body, while adduction bring the arm, ये लिया है वापस लेके आए तो एडक्शन हो गया। एडक्शन ब्रिंग, लेके आना आर्म को down to the side of the body, वापस से बॉडी के साइड में ले आना। क्लियर है? अब अच्छा, अब अगर दो दो तीन तीन पॉइंट समझ में आ गए तो इतना इतना लिख दोगे चल जाएगा, ठीक है ना। लेकिन ये पॉइंट समझाने वाले हो सकते हैं, दो दो तीन तीन नंबर में आ सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ थोड़े पॉइंट ज्यादा दे दिए। तुम लोग दो दो तीन तीन पॉइंट में इसको फिनिश कर सकते हो, हो गया, ठीक है। बात बाकी समझते चलो। Similarly abduction and adduction at the wrist, अब ये रिस्ट की बात कर ली, मेन हमको हाथ से समझ में आ गया। Move the hand away from और towards the mid line of the body, spreading the finger और टो अपार्ट, दूर फैलाना इस तरीके से, ठीक है ना। और रिस्ट को move the hand away from और towards the mid line, wrist है ना ये अपनी रिस्ट, इसको ऐसे दूर ले जाना है, नीचे करके ऐसे दूर कर देना, ठीक है। या स्प्रेड करना, फैलाना, फिंगर ऐसी है हमारी, ऐसे फैला देना, ये सब क्या कहला रहा है, एबडक्शन। एबडक्शन का मतलब था क्या, हम लोग किसी को दूर ले गए, तो ये भी क्या हो गया, आपस में दूर हो गए, ठीक है। स्प्रेडिंग द फिंगर और टोज अपार्ट, अपार्ट मतलब दूर दूर is also abduction, while bringing the fingers और टोज टुगेदर, फिर वापस लेके आ जाएंगे तो ये वाला मोशन क्या कहलाएगा, एडक्शन कहलाएगा। क्लियर है? नाउ फॉर द थंब, अंगूठे के लिए abduction is the anterior movement that bring the anterior, आगे वाला motion, that bring the thumb to a 90 डिग्री परपेंडिकुलर पोजीशन, ठीक है, एंटीरियर, ये 90 डिग्री पे आ गया, ठीक है, position pointing straight out from the palm, और adduction move the thumb back to the anatomical position next to the index finger, index finger बगल में आ गया। अब abduction and adduction movement are seen at, uh, condyloid, ये आ गया अपना condyloid, saddle, ball and socket joint, कहां कहां देखने को मिलते हैं वो ये आ गए, क्लियर है। अब सरकमडक्शन, गोल गोल तो भैया पूरा पूरा सिर्फ दो ही लोग घूमते हैं अपने, ठीक है। तो circumduction is the movement of a body region in the circular manner, goal goal, in which one end of the body region being move stage, एक एंड तो फिक्स रहता है, रिलेटिवली स्टेशनरी, ठीक है, खाली खड़ा रहेगा, स्टेशनरी रहेगा, वाइल द अदर एंड, जो दूसरा छोर होगा, डिस्क्राइब अ सर्कल, दूसरा छोर पूरा सर्कल ऐसे बना देगा, ठीक है। It involve the sequential combination of, अब इसमें सारी चीजें हो रही हैं, फ्लेक्शन, फिर पीछे आएगा तो एक्सटेंशन, फिर एडक्शन, है ना, पीछे आ रहे हैं इस टाइप से हाथ भी हो रहा है ना हमारा, इस टाइप से भी हाथ होता है, ये इस टाइप से, ये सारी चीजें हो रही है ना, पूरा गोल घूम रहा है। तो इसके अंदर चारों चीजें आ रही हैं, flexion, adduction, extension and abduction at the joint, ठीक है, वहां पे सारी चीजें होती हैं यहाँ पर। अब रोटेशन की बात करें, अब रोटेशन ये रहा, गोल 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 गोल। Rotation can occur within the vertebral column at a pivot joint, vertebral column में हो सकता है ना, हम लोग गोल गोल घूमते हैं इस टाइप से ये, ठीक है, पाइवट जॉइंट और at the ball and socket joint, ball socket joint कौन से होते हैं, ये रहे अपने वर्टिब्रल कॉलम में हो सकता है पाइवट जॉइंट जो रेडियस चलने वाला था अपना। रोटेशन ऑफ द नेक और body is the twisting movement produced by the summation of the small rotational movement available between the adjacent vertebrae. तो ये क्या छोटे छोटे मोशन हो गए, मतलब यहाँ वाला जो वर्टिब्रे होगा थोड़ा वो घूमेगा, थोड़ा मैं घूमूंगा, ये पूरा पूरा इस तरह से गोल गोल ये घूम जाएगा, ठीक है। तो कुछ नहीं, रोटेशन का मतलब गोल घूमना। और सरकमडक्शन में ये भी गोल है और सरकम में पूरा सर्कल है, एक एंड फिक्स रहेगा और दूसरा एंड घूम रहा है। यहां पर क्या है, यहां पर भी एक एंड फिक्स है लेकिन गोल घूम रहा है, सर्कल बना रहा है ये, ठीक है। दोनों में थोड़ा सा अंतर है और कुछ नहीं है। आगे आते हैं, rotation can also occur at the ball and socket joint of the shoulder and hip, ठीक है, शोल्डर हिप में हो सकता है। Here the humerus and femur rotate around their long axis, ठीक है ना, ये अपने लॉन्ग एक्सिस के अलोंग क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, ठीक है, ये एक्सिस होगी, इसी के अलोंग रोटेट कर रहे हैं। Which moves the anterior surface of the arm और थाई आइदर टुवर्ड्स और away from the mid line of the body, ठीक है, वो मिड लाइन बॉडी से अपना दूर ले जा सकता है। Movement that bring the anterior surface of the limb towards the midline of the body is called medial rotation, ठीक है। कन्वर्सली इसका उल्टा, rotation of the limb so that the anterior surface move away from the midline is lateral extension, ठीक है। तो ये देखो मिडलाइन है, ये मिडलाइन के पास आ रहा है, मिडलाइन से दूर जा रहा है, मिडलाइन के पास आ रहा है, मिडलाइन से दूर जा रहा है, क्लियर है। तो ऐसा रोटेशन जो मिडलाइन के बीच साथ में आएगा, उसके पास लेके आ रहा है, उसे मीडियल रोटेशन कहेंगे। जो मिडलाइन से दूर जाएगा उसे लेटरल या एक्सटर्नल रोटेशन कहेंगे। तो बहुत ज्यादा मैंने कहा जैसे कि सारे सारे पॉइंट नहीं करने, एक एक दो दो पॉइंट करके इसमें खत्म कर सकते हो, अपना डायग्राम मेन याद रखोगे। देन सुपिनेशन और प्रोनेशन। सुपिनेशन, सुपिनेशन और pronation are the movement of the forearm, ठीक है, जो हमारी फोर आर्म होती है। In the anatomical position at the upper limb is held next to the body, ठीक है, with the palm facing forward. This is the supinated position of the forearm. In this position the radius and ulna are parallel to each other, है ना। इस तरह से हाथ सामने रहेगा तो ये पैरेलल रहती है। फिर जब हम ऐसे कर देते हैं तो ये एक के ऊपर एक क्रॉस हो गई है, वो देखा था ना हमने ऊपर डायग्राम में, ठीक है ना। ये ऐसे हाथ रखा, हाथ दिख रहा है ना मेरा, ऐसे करके, मैं लंबा नहीं हूँ, ठीक है। ये पैरेलल है, जैसे हम इसको ऐसे कर देंगे तो ये क्रॉस कर देगी। तो जब नॉर्मल है एनाटॉमिकल पोजीशन में सीखा हुआ हमने, ये होती है हमारी एनाटॉमिकल पोजीशन इस टाइप से, ठीक है ना। तो जो एनाटॉमिकल पोजीशन है वो उसमें जो रहेगा रेडियस अल्ना, वो क्या कहेगा, सुपिनेटेड पोजीशन में रहेगा, ठीक है। In this position the radius and ulna are parallel to each other, ये ध्यान रखेंगे। सुपिनेटेड पोजीशन में रेडियस अल्ना पैरेलल रहती है। When the palm of the hand faces backward, जब मैं इसको ऐसे पीछे घुमा दूँगा, the forearm is the is in the pronated position. अब फोर आर्म क्या है, ये भी तो रोटेशन हुआ, मतलब ये फिक्स था, ऊपर का पार्ट फिक्स है, ये ऐसा है, अब इसको घुमा दिया, ये ऐसा हो गया, तो केवल नीचे का पार्ट रोटेट हुआ, तो ये रेडियस अल्ना आपस में क्रॉस कर जाते हैं and radius ulna form a X shape. Clear है? ऊपर दिखाया था मैंने डायग्राम में, पॉज करो फटाफट, ऊपर चेक करो डायग्राम को। आगे देखते हैं डॉर्सीफ्लेक्शन और प्लांटर फ्लेक्शन, पैरों का एक नीचे मोशन एक ऊपर का motion. Dorsiflexion and plantar flexion are movement at the ankle joint, है ना। पैर का जो जहाँ पे ये रिस्ट का होता है, रिस्ट बोलते हैं, इसी तरह पैर का जो रहता है, यहाँ दिखा नहीं सकता मैं, उसको क्या बोलते हैं, एंकल जॉइंट कहते हैं। Which is a hinge joint, एक हिंज जॉइंट होता है, lifting the front of the foot so that the top of the foot moves towards the anterior leg, ऐसे ऊपर उठा देंगे पैर को, ठीक है ना। While lifting the heel of the foot from the ground और pointing the toe downward is a plantar flexion, ठीक है ना। जब नीचे करेंगे तो प्लांटर, ऊपर करेंगे तो dorsiflexion. These are the only movements available at the ankle, है ना। पैर में हम लोग एक तो ये वाला आ गया, एक ये वाला आ गया, ठीक है ना। ऊपर आ गया डॉर्सी, नीचे आ गया प्लांटर। ओके, इन्वर्जन और एवर्जन, यही बताया था हमने, ये फुटबॉल में है ना, इस तरह से इस तरह ड्रिबलिंग करते हैं हम लोग, दाएँ बाएँ दाएँ बाएँ, दो ही तो मोशन होते हैं पैर में, ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे कर सकते हैं हम लोग। Inversion is the turning of the foot to, to the angle the bottom of the foot towards the mid line, while eversion turns the bottom of the foot away from the mid line. Mid line से अवे, मिड लाइन के टर्म में सारी बातें हो रही हैं, ठीक है ना। यानी कि ये बीच का मेरा मिड लाइन है, टुवर्ड्स मिड लाइन, ये मान लो मेरा बीच का मिड लाइन है ना, ये ऐसा मेरा पैर है, ये ऐसे आया टुवर्ड्स मिड लाइन हो गया, और दूर गया तो मिड लाइन से दूर हो गया।
तो inversion is the turning the foot to an to angle the bottom of the foot towards the mid line, जब वो मिड लाइन की तरफ मुड़ा, ठीक है, inversion. While eversion turns the bottom of the foot away from the mid line, जब बाहर की तरफ है ना पैर, मान लो हम लोग ऐसे खड़े हुए हैं और इस तरह से दो पैर हैं, जब ये अंदर की तरफ मुड़ेंगे इन्वर्जन, बाहर की तरफ मुड़ेंगे तो एवर्जन। क्लियर है? ओके, कह रहा था foot has the greater range of inversion than the eversion. Obviously बात है, हम पैर को बाहर बहुत कम निकाल सकते हैं, लेकिन अंदर घुमाएंगे तो पूरा देखो ऐसे घूम जाता है हमारा पैर, है ना, काफी हद तक अंदर हमारा पैर ऐसे करके घूम जाता है। इन्वर्जन का ज्यादा एंगल रहता है। देयर आर इंपॉर्टेंट मोशन, अब यहां तक चाहो तो इसको लाइन को खत्म कर सकते हो, हो गया, ठीक है, लेकिन समझते हैं आगे और। These are important motion that help to stabilize the foot when walking. ये इंपॉर्टेंट मोशन, चलते फिरते हैं, पैर टेढ़े मेढ़े होते हैं, ठीक है, जब वॉक कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं, और ऑन एन अनइवन सरफेस, जब उबड़ खाबड़ जगह पर चलते हैं तो हमारे पैर ऐसे ऐसे होते हैं, तो ये जरूरी है ये मोशन, अगर ये मोशन नहीं होंगे तो हम बैलेंस नहीं कर पाएंगे। And aid in the quick side to side changes in the direction, जल्दी जल्दी साइड डायरेक्शन में चेंज करना अगर, uh, use during active sports such as basketball, racquetball और सॉसर, है ना, उस टाइम पे पैर को फटाफट हमें मूव करना होता है। नेक्स्ट आता है प्रोट्रैक्शन एंड रिट्रैक्शन, ठीक है। Protraction and retraction are the anterior posterior movement of the scapula और मैंडिबल। ये मैंडिबल और स्कैपुला पीछे हमारा ये वाला जो होता है, ठीक है। अब समझो, protraction of the scapula occur when the shoulder is moved forward as when pushing against something. जब हम उसको धकेल रहे हैं ना, तो हम जब ढकेलते हैं तो हमारे शोल्डर आगे आ जाते हैं, ठीक है। जो मोशन हो गया आगे वाला, ये क्या हो गया, प्रोट्रैक्शन आ गया, यहां से करेंगे। Of the scapula occur when the shoulder is moved forward as when pushing against something, किसी को धक्का मार रहे हैं, और थ्रोइंग अ बॉल, और जब बॉल को फेंकते हैं ना तो ये शोल्डर हमारा आगे आ रहा है, ठीक है। Retraction is the opposite motion with the scapula being pulled posterior, scapula पीछे आ जाएगा, and medially towards the vertebral column. अच्छा, यहां पे क्या है, थोड़ी सी भाषा वैसी लिख दी गई है, सिंपल सी बात याद रखोगे कि थोड़ा सा स्लोली शो करना, ठीक है। प्रोट्रैक्शन नाम थोड़ा सा अजीब अजीब है, यहाँ पे सिंपल से याद रखना, प्रोट्रैक्शन जब हम धक्का मारते हैं तो हमारा शोल्डर आगे आता है, स्कैपुला पीछे से उठ जाता है, और जब वापस आएंगे तो ये हमारा पीछे हो जाएगा, स्कैपुला इधर की तरफ नीचे की तरफ बैठ जाएगा। तो प्रोट्रैक्शन और रिट्रैक्शन, क्लियर है बातें। For the mandible protraction occur when the lower jaw is pushed forward, lower jaw को हम लोग आगे की तरफ ढकेलें, to stick out the chin while retraction pull the lower jaw backward. जब हम उसको वापस ले लेते हैं, कुछ लोग खींच लेते हैं ना, इस तरह से कर लेते हैं। तो अगर स्कैपुला का समझ में ना आए तो छोड़ देंगे, मैंडिबल वाला कर लेंगे। थोड़ी सी यहाँ भाषा थोड़ी सी डिफिकल्ट है, ठीक है। डिप्रेशन एंड एलिवेशन, डिप्रेशन क्या होता है एंड एलिवेशन क्या होता है, are downward and upward movement of the scapula और मैंडिबल। अब यहाँ पे जो मैंडिबल है नीचे आ गया, ऊपर चला गया, तो स्कैपुला से अगर बातें समझ में ना आ रही हो तो मैंडिबल का कर लेना।
The upward movement of scapula and shoulder is elevation, upward movement जो हो रहा है, ठीक है। While a downward movement is depression. These movements are used to shrug your shoulder. Shrug करते ना, मुझे क्या पता। <laughs> तो ये जो काम कर रहे हैं ऊपर किया तो आ, क्या आ गया, elevation. The upward movement of scapula shoulder is elevation, ऊपर खींचा हमने ऐसे, मुझे क्या पता, ठीक है, और नीचे आया तो डिप्रेशन हो गया ये। इसी तरीके से सिमिलरली एलिवेशन ऑफ मैंडिबल, जो नीचे का जबड़ा हमारा, इज द अपवर्ड मूवमेंट, जो हमारा ऊपर की तरफ हम चबाते हैं तो अपवर्ड मूवमेंट क्या आ गया, एलिवेशन। और of the lower jaw use to close the mouth और बाइट ऑन समथिंग, किसी चीज को चबाना है या मुंह को बंद रखना है, ठीक है। And depression is the downward movement, depression मतलब ये जो हमने जबड़ा नीचे कर दिया। That produces opening of the mouth, इसकी वजह से क्या होता है, मुंह खुल जाता है। डिप्रेशन मूवमेंट की वजह से हमारा मुंह क्या हो गया, खुल गया, ठीक है। अब आता है excursion. Excursion is the side to side movement of the mandible. Side to side करते हैं ऐसे, ठीक है, ठीक है, करके देखना, कुछ लोग करने लगे होंगे। Lateral excursion move the mandible away from the mid line. जब हमारी मिड लाइन है, लेटरल करते हैं तो साइड बाय साइड हो जाती है, ठीक है, टुवर्ड्स आइदर राइट और लेफ्ट साइड, है ना। जो लेटरल एक्सकर्जन करेंगे तो साइड में हो जाता है, तो इधर हो जाएगा या इधर हो जाएगा। Medial excursion return the mandible to its resting position. अब देखो लेटरल मूवमेंट मतलब लेटरल साइड में कर लिया, तो इधर कर लिया या इधर कर लिया, अब इधर हो गया। मीडियल वापस लेके आ रहे हैं सेंटर पे, ठीक है। तो बस थोड़ा सा शब्दों को पकड़ना है। लेटरल एक्सकर्जन साइड में, एक्सकर्जन का सीधा सा मतलब समझेंगे, या लिख लेना चाहो तो हिंदी में एक्सकर्जन मतलब जबड़ों का, लिख लेना हिंदी में, जबड़ों का साइड में चलना, हिलना, वो एक्सकर्जन कहलाता है, ठीक है। Superior rotation and inferior rotation. Superior and inferior rotation are movement of the scapula and are defined by the direction of movement of the glenoid cavity. अब ग्लिनॉइड कैविटी यहां पे होती है जिसके अंदर हमारा ये शोल्डर, ये हाथ फंसा हुआ होता है, ठीक है। During superior rotation the glenoid cavity moves upward as the medial. अब देखो ये थोड़ा सा क्या है, कुछ बातें हो सकता है बच्चों को डिफिकल्ट लगेंगी, तो इतने सारे हमने जॉइंट्स जैसे किए हैं, जस्ट बता रहा हूं, ठीक है, सुन लो। जैसे कोई अब मान लो ग्यारह बारह पॉइंट है इसके अंदर, आई थिंक, हाँ ठीक है बारह पॉइंट है, ठीक है। बारह में से कम से कम सात आठ जॉइंट जब एग्जाम में आएगा तो पाँच छः छः सात जॉइंट जो तुम्हारे मनपसंद के स्टार्टिंग के थे वो तो पक्का कर लेना। उसके बाद अगर पांच नंबर में आ रहा तब देखा जाएगा, तो मैक्सिमम जितना याद कर सकता हो कर लो। अदरवाइज जैसे कोई दिक्कत दे रहा है तो कम से कम पांच नंबर के हिसाब से पांच पॉइंट याद कर लो। पांच पॉइंट मतलब पांच जॉइंट्स, पांच रोटेशन याद कर लोगे, पांच मूवमेंट काफी है, लेकिन सारे याद कर लो तो और अच्छी बात है, ठीक है।
तो during superior rotation the glenoid cavity moves upward as the medial end. अब ये चीज थोड़ा सा ऐसे हो सकता है समझ में नहीं आएगी, क्योंकि ग्लेनॉइड कैविटी पहली बात तो मैंने बताया जैसे यहाँ कैविटी होती है, मूव करती है अपवर्ड। अब इसका मोशन अपवर्ड तुम लोग समझ नहीं पाओगे थोड़ा सा अगर जब तक देखोगे नहीं। तो यहाँ पे सिंपल समझना है, यहाँ पे जो खोखला है जिसके अंदर मेरा ये हाथ फंसा हुआ है, ये ऐसे हल्का सा ना मोशन ऊपर करता है ये, ठीक है, move upward as the medial end, ठीक है। जो इसका मीडियल एंड होता है, स्कैपुला का जब डायग्राम देखोगे तुम यहाँ पर, तो इसका जो मीडियल एंड होगा वो हल्का सा ऊपर मूव करेगा, आ, of the scapular spine move downward, और जो स्कैपुलर स्पाइन होता है वो नीचे की तरफ मूव कर जाता है। विदाउट सुपीरियर रोटेशन, अगर ये नहीं होगा of the scapula, the greater tubercle of the humerus, humerus के अंदर एक हल्का सा निकला होता है, इसे हम कहते हैं ग्रेटर ट्यूबरकल, उसका डायग्राम चेक करना, वुड हिट द एक्रोमियन। स्कैपुला के पास एक पार्ट होता है, इसे हम एक्रोमियन कहते हैं। अगर ये मोशन नहीं होगा तो जब हम इसको ऊपर उठाते हैं ना हाथ को, तो ये हाथ का ह्यूमरस का जो ग्रेटर ट्यूबरकल है वो एक्रोमियन में हिट कर जाएगा, रगड़ खा जाएगा और हमको या तो दर्द होगा या हमारा हाथ उठेगा नहीं। तो इसीलिए कह रहा है during superior rotation the glenoid cavity moves upward, जो कैविटी ऊपर उठती है as the medial end of the scapular spine move downward, ठीक है, कैविटी ऊपर उठती है और इसका जो स्पाइन होता है वो नीचे की तरफ मूव कर जाता है, ठीक है, thus preventing any abduction of the arm above shoulder height, ठीक है, इस हिसाब से प्रिवेंट करता है any abduction of the arm above the shoulder height. Clear है बातें? हम्म, ठीक है। Superior rotation of the scapula is thus required for the full abduction of the upper limb. पूरा एबडक्शन, पूरा जाना है हमें एबडक्शन, ठीक है ना। Superior rotation is also used without arm abduction when carrying a heavy load. जब बहुत ज्यादा हैवी लोड उठाते हैं ना, तो देखो उठाएँगे तो ये हमारे शोल्डर पर वजन पड़ेगा, तब भी ये वाला, आ, ये वाला सुपीरियर रोटेशन होता है हमारा। अब देखो जब उसका उल्टा होगा, जब वापस रखेंगे तो क्या आ जाएगा, इंफीरियर रोटेशन हो जाएगा। सुपीरियर रोटेशन, अच्छा ठीक है, ये भी हो गया हैवी लोड जब करते हैं। अब inferior rotation occur during the limb adduction, जब हम वापस लिम्ब को लेके आएँगे तो यहां पर इंफीरियर रोटेशन हो जाएगा, ठीक है। Involve the downward motion of the glenoid cavity, glenoid cavity नीचे मूव करती है, and upward movement of the medial end of the scapular, uh, scapular spine. जो स्कैपुलर स्पाइन होता है उसका हल्का सा क्या होता है, अपवर्ड मूवमेंट हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। अब इसको यहां पर थोड़ा सा मैं कहूंगा अगर बहुत बिल्कुल ही देखना है तो कोशिश करना गूगल पे जाना, वहां पे डालना, आ, superior rotation inferior rotation three D animation करके डालना, तो वहां पे तुम्हें हो सकता है कोई वीडियो मिल जाए, मैंने भी देखा नहीं अभी तक, वहां पर हो सकता है कोई वीडियो मिल जाए तो एग्जैक्ट ये चीज तुमको समझ में आ जाए शायद, ठीक है, क्योंकि इसको बिना देखे शायद उतना अच्छा समझ में ना आए, लेकिन तब भी पूरी कोशिश कर रहा हूं मैं कि चीजें समझ में आए। ये और अच्छे समझ में आएंगी तुम लोग जाकर के स्कैपुला के जो पार्ट्स यहाँ दिखा रखे हैं ना नाम, उनको जाके फटाक से एक बार जाके रिवाइज कर लो, देख लो कि कौन कौन से क्या क्या है। Now opposition and reposition. Opposition क्या है, इज द थंब मूवमेंट, अंगूठे का मूवमेंट है, that bring the tip of the thumb in contact with the tip of the finger. जब हम लोग ये लेके आ रहे हैं तो देखो ये रोटेशन हो रहा है, ठीक है। This movement is produced at the first carpo metacarpal. जब मोशन हो रहा है तो यहां पर एक मोशन आ रहा है, कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में एक रोटेशन आता है। छू के देखोगे तो तुम्हें एक मोशन सा फील होगा। तो ये, ये वाला मोशन नहीं है एक्चुअली, एक्चुअली यहां जो आ रहा है रोटेशनल मोशन जो आ रहा है, ठीक है, ये उसकी बात हो रही है, कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में यहां पे जो रोटेशन आया है इसको टच करते वक्त, ठीक है। First carpo metacarpal joint which is a saddle joint. ये कैसा जॉइंट होता है? Saddle joint formed between the trapezium carpal, जो ट्रेपेजियम कार्पल होता है bone, and the first metacarpal. Trapezium carpal bone और पहली मेटाकार्पल के बीच में जो बना हुआ होता है उसके बीच में अपोजिशन वाला मूवमेंट आता है। ओके, ठीक है। Returning the thumb to its anatomy, वापस लेके आएंगे इसको इस तरीके से, तो क्या हो जाएगा? Next to index finger is called reposition. Reposition, उसकी पोजीशन वापस आ गई। ओपोजिशन और रिपोजिशन, वापस से पोजीशन आ जाएगी, मतलब जब इसको ऐसे लेके आ रहे हैं फिर इसको वापस लेके जा रहे हैं। क्लियर है, बात समझ में आई? अब इसको फटाफट मैंने क्या कर दिया, इसकी समरी तैयार कर रखी है। फ्लेक्शन एंगल डिक्रीज करेगा, एक्सटेंशन एंगल इंक्रीज करेगा, यहां से वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकते हैं। Hyper extension, extension beyond position, position के बियॉन्ड एक्सटेंड कर जाना। Abduction, adduction, pronation, palm down, palm up, eversion, foot out, foot in, inversion, dorsiflexion, foot up, foot down, ठीक है ना। फटाफट एक रिवीजन दिया है मैंने यहां पर, जिससे कि तुम लोग एक रिवीजन कर सको। Okay, rotation, turn around long bone axis, long bone axis के अराउंड घूमना, protraction, retraction, elevation, move structure superior, ठीक है ना। अब excursion, move one side to another, अब ये वन साइड टू अनदर हो सकता है ऐसे समझ में ना आए तो एक्सकर्जन को एक बार डायग्राम देख लोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबका क्या है मेन होगा क्या उसके अंदर, उसका एक, एक लाइन में मैंने इसको एक्सप्लेन किया हुआ है, तो चाहो तो इसको ऐसे याद कर लो, बट वो भी याद कर लेना ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अगर लिखने को आ गया कि एक्सप्लेन करना है दो मार्क्स में एडक्शन को, एबडक्शन को या किसी टाइप के मूवमेंट को, तो वो तुम लोग क्या कर पाओगे, उसे एक्सप्लेन कर पाओगे। ये तुम्हारे वन मार्क्स के लिए पर्याप्त है। बात समझ में आ रही है? चलें आगे। अब एजिंग एंड जॉइंट, उम्र के साथ joints का क्या होता है? उम्र बढ़ती है तो साइनोवियल फ्लूइड, अब समझ में आ गया ना, साइनोवियल फ्लूइड क्या होता है, वो कम होने लगता है। आर्टिकुलर कार्टिलेज थिन, जो कार्टिलेज थे बोन के ऊपर जिससे बोन आपस में टकराती नहीं थी, वो पतले होने लगते हैं, ठीक है। ग्लूकोसामाइन, कॉन्ड्राइटिन या shark cartilage. Ligament shorten and lose flexibility, जो लिगामेंट थे जो बोन के ऐसे जुड़े हुए थे, ध्यान है साइड में, इस टाइप से साइड में ये बोन को जोड़ है ना, साइड में थे इस टाइप से, है ना, ये साइड में लिगामेंट्स थे, ये क्या कर जाते हैं, लूज हो जाते हैं और छोटे पड़ जाते हैं। अब degenerative changes in vertebral column, जो वर्टिब्रल कॉलम होते हैं उसमें डीजनरेटिव सेल्स वगैरह के डैमेज होने लगते हैं, डेथ होने लगती है। हंच्ड ओवर पोर्ट्स, ऐसे हंच जैसे हो जाते हैं, कुबड़ा सब निकल जाता है।
अब इन सबसे बचने का क्या उपाय है? स्ट्रेचिंग एंड एरोबिक एक्सरसाइज, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज पक्का करते हैं, खासकर aerobic exercise that help with range of motion, जिसमें एरोबिक में क्या रहता है, हम हर टाइप के मोशन करते हैं तो हमारी पूरी बॉडी मोशन में रहती है। एक तरह से कह सकते हो हम लोग हल्का फुल्का डांस कर सकते हो आप। Help to minimising ageing effect, इस तरीके से जो एजिंग इफेक्ट है उसको हम कम कर सकते हैं। ये अपने कोर्स में तो नहीं है, बट मैंने समझाया किस तरीके से हमारी हड्डियां कमजोर पड़ती हैं। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन यहां पे बच्चों में है, बोन डिसऑर्डर अपने कोर्स में नहीं है, ठीक है, जॉइंट डिसऑर्डर है, तो बोन डिसऑर्डर मत पढ़ लेना, bone disorder not in course, इसलिए मैंने लिखा भी है यहां पर, थोड़ा सा बस एक्सप्लेन कर दिया, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, केवल समझ लो क्या है। जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस, एक ही लाइन में खत्म कर दिया इसको। This common disease occur when bones become weak, bone weak हो जाती है due to changes in the bone mineral density and mass causing a higher risk of fracture. ये एक्चुअली क्या होती है, हमारी बोन की डेंसिटी होती है, उसके अंदर का मिनरल्स वगैरह होता है, वो धीरे धीरे निकल जाता है बाहर। क्यों निकल जाता है? हमारी एज बढ़ चुकी होती है। तो ऑस्टियोपोरोसिस, पोरस, छेद, महीन महीन से एक तरह से खोखली होने लगती है हमारी हड्डी। फ्रैक्चर, हमारे बॉडी में फ्रैक्चर्स होने लगते हैं, ठीक है ना। Fracture is a break in bone which occur when it put under sudden और हैवी स्ट्रॉन्ग प्रेशर और फोर्स। कई बार तो कुछ फोर्स वगैरह डाल दिया, बहुत हैवी टूट गया, और कई बार अपने आप ही बैठे बैठे पता चला हाथ चटपट हो गया, है ना, बुढ़ापे पे आते आते। तो फ्रैक्चर, फ्रैक्चर में दो कैटेगरी आती है, क्लोज और ओपन फ्रैक्चर। क्लोज कैसा रहेगा? Simple fracture is when broken bone does not break the skin, हड्डी टूट गई लेकिन अंदर ही है। और ओपन कैसा रह गया? खाल फाड़ के, मांस फाड़ के बाहर आ गया, वो क्या हो जाएगा? ओपन हो जाएगा। इनकम्प्लीट और कंप्लीट फ्रैक्चर, इनकम्प्लीट में क्या रहेगा? हल्का सा दरार आया लेकिन हड्डी दो भाग में नहीं टूटी, और कंप्लीट फ्रैक्चर में हड्डी पूरी दो पार्ट में टूट गई है। फिर एक बोन की बीमारी आती है स्कोलियोसिस, ठीक है, abnormal curvature of spine resulting in S और सी शेप, है ना, झुक से जाएंगे, जो हमारे स्पाइन का कर्वेचर रहता है वो टेढ़ा मेढ़ा सा हो जाता है, एस शेप का हो जाएगा, सी शेप का हो जाएगा। ये बोन का डिसऑर्डर है, जॉइंट का डिसऑर्डर नहीं है। Paget disease, Paget disease is a chronic disorder that affect the way that bones break down and regrow, है ना, जो ऑस्टियोक्लास्ट सेल वगैरह से बोन को गलाते हैं और फिर बोन हमारी शरीर में बनती रहती है, उसका पैटर्न बिगड़ जाता है। This result in excessive breakdown and regrowth, बहुत ज्यादा बोन टूटेगी और रीग्रो करेगी, leading to bones that are bigger and softer than usual, कुछ बड़ी हो जाती है और कुछ सॉफ्ट हो जाती है, तो ये एक तरह की अलग टाइप की दिक्कत है, बोन की दिक्कत है, जॉइंट की दिक्कत नहीं है। बात समझ में आई? ये बोन की दिक्कत है, कोर्स में नहीं है ये। अब हमको जो क्या करना था भैया, जॉइंट पढ़ने थे। क्या पढ़ने थे? जॉइंट। तो जॉइंट के डिसऑर्डर देख लें हम लोग। तो जॉइंट में क्या है? बर्साइटिस। अब बर्साइटिस क्या होता है बात करेंगे अभी। आर्थराइटिस, रूमेटॉइड। अच्छा, आर्थराइटिस में जॉइंट आ गया। बर्साइटिस क्या होता है एक्चुअली, जहां पे जॉइंट होते हैं ना, इन्फ्लेमेशन ऑफ बर्सा, जहां जहां जॉइंट होते हैं वहां पे छोटे छोटे पाउचेस से होते हैं, क्या होते हैं? पाउचेस, उनके अंदर फ्लूइड, फ्लूइड भरा होता है, एक लिक्विड जैसा भरा होता है जो एक तरह से कशन गद्दी का काम करता है, ठीक है। कहां कहां खासकर पाया जाता है? एल्बो में और शोल्डर में। अर्थराइटिस तो हमारे जॉइंट आ गया, ठीक है। जब हमारे जॉइंट में अगर किसी टाइप का इन्फ्लेमेशन हो जाए, अब इन्फ्लेमेशन का मतलब पता है ना, स्वेलिंग, रेडनेस, है ना, किसी टाइप का इन्फेक्शन, वो सब इन्फ्लेमेशन के अंदर काउंट होता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस जिसमें हमारा क्या है, हमारा इम्यून सिस्टम नुकसान पहुंचाता है। रूमेटिक फीवर बैक्टीरिया की वजह से हो जाता है। Fibrositis, inflammation of fibrous connective tissue, तो उसे फाइब्रोसाइटिस कहते हैं, ठीक है। Osteoarthritis, degenerative joint, elderly weight और वेट बेयरिंग जॉइंट, जितने भी जॉइंट होते हैं या तो डिजनरेट कर जाते हैं या बुढ़ापे की वजह से होते हैं, या फिर जो वेट बेयरिंग जॉइंट होते हैं जैसे कि हमारा ये है हिप joints हैं या हमारा पीछे बैकबोन वाला जॉइंट है। फिर गाउट, यूरिक एसिड जम जाता है, स्प्रेन या स्ट्रेन, ठीक है, twisting tear ligament, ligament break कर जाते हैं, इसमें ट्विस्ट हो जाते हैं। स्ट्रेन में क्या होता है, मसल्स टोन आउट होते हैं, दोनों में अंतर है, ध्यान रखना। स्प्रेन में लिगामेंट को दिक्कत आती है जो बोन को जोड़ती है, और स्ट्रेन में मसल्स जो हड्डी के ऊपर जुड़ी हुई थी उस पर दिक्कत आ गई है। स्लिप्ड डिस्क, हमारी जो डिस्क है वो खिसक गई है, ठीक है, हड्डी हट गई अपनी जगह से, जॉइंट, जॉइंट से, ठीक है, डिसलोकेशन आ गया। देन, uh, कम्युलेटिव ट्रॉमा डिसऑर्डर आ गया, और कार्पल, कार्पल जो यहाँ पर एक कार्पल होता है, यहाँ से एक नस निकलती है तो कार्पल टनल सिंड्रोम कहते हैं, वहां पे जो नर्व होती है हमारी दब जाती है, जिसकी वजह से हाथों में आगे झंझनाहट वगैरह होती है। तो ये तमाम जो डिजीज है हमारे पास, ये जॉइंट की है। बात समझ में आ रही है? ये तमाम क्या है, जॉइंट की है, ठीक है। अब इसमें से भी हमें कुछ खास खास डिटेल में पढ़नी है, ठीक है, खास खास डिटेल में पढ़नी है। जैसे कि पहले आता है ऑस्टियोआर्थराइटिस, समझे इसे, चलें ओके। ऑस्टियोआर्थराइटिस में क्या है, देखो मैंने बताया ये एक जॉइंट ऊपर का, एक जॉइंट नीचे का, ठीक है ना। यहाँ पर एक चीज मिसिंग है जो मैं बताना चाहता हूँ, मिसिंग तो नहीं है, इस तरह से लिगामेंट्स जुड़े रहते हैं, ठीक है। ये देखो मैंने क्या बताया, जो लोग नॉनवेज खाते हैं उन्हें पता होगा हड्डी के एंड में क्रंची टाइप का रहता है, डेट इज कार्टिलेज। और आर्टिकुलर क्यों कहा गया, क्योंकि यही जाकर के दूसरे से क्या करती है, आर्टिकुलेट करती है। नीचे भी क्या है, ये जॉइंट स्पेस है और ये मेनिस्कस है। ये कार्टिलेज यहां पर डायरेक्ट हड्डी से जुड़ के एक तरह से कह लो कि जॉइंट उसके ऊपर आ रहा है, तो यहां पर क्या है, मोशन हमारा आराम से होता है, रगड़ नहीं लगती है, जैसे किसी गद्दी के ऊपर चल रहे हो ऐसा लगता है, तो हमको दर्द नहीं होता है। अब अगर आर्थराइटिस हो गई है तो देखो क्या होगा, हमारे इस तरह से स्पर्श गड्ढे गड्ढे से ये बड़े हुए नहीं होंगे, और ये कार्टिलेज है ये हमारी क्या हो गई है, देखो टूट फूट गई है। इससे दिक्कत क्या आएगी, हमारी ऊपर वाली हड्डी डायरेक्ट नीचे वाली हड्डी से रगड़ खाएगी और दर्द होता है बेहताशा। जिन लोगों को अर्थराइटिस होती है उनसे पूछो, जान निकल जाती है हड्डी के ऊपर हड्डी जब रगड़ती है तो, ठीक है। तो यही अपना क्या है, आर्थराइटिस है। क्या हो गया है, cartilage loss, bone spurs, bone के हल्के हल्के ऐसे कह सकते हो गुंठलियां जैसे निकल आई हैं, ठीक है। जॉइंट स्पेस नैरोइंग, ये जो यहाँ पे स्पेस था थोड़ा सा जहां फ्लूइड भरा रहता था, अब वो स्पेस बहुत ही ज्यादा पतला हो गया है।
ठीक है, अब देख लें इसको, समझ में आ गया आर्थराइटिस। ठीक है, one of the most common joint disorder, सब बहुत ही कॉमन है। Osteoarthritis arises when the cartilage between the two joint, cartilage है ना, ये वाला जो कार्टिलेज है जो between the two joint worn down, worn मतलब होता है टूट फूट जाना, वॉर्न मतलब टूट फूट जाना। This causes the bones in the joint to rub together, जो जॉइंट में होते हैं बोन आपस में रब करती रगड़ने लगती हैं, causing swelling and stiffness in the area. पैर सूज जाता है इस एरिया में और अकड़ जाता है फिर। ठीक, सिम्टम्स क्या है? Typically occur with the average person over 60, है ना, 60 से ऊपर वाले लोगों में होने लगता है। Risk factor for this disorder, किस किस को होने की संभावना ज्यादा है? एज, जो बूढ़े हो रहे हैं, वजन किसका ज्यादा है, frequency and intensity of joint. अगर आप जॉइंट को लेकर के मान लो बहुत हैवी हैवी वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं, दौड़ते बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, sports that directly affect the joint and family history, और अगर आपके फैमिली में किसी को दिक्कत थी, जेनेटिक भी हो सकता है, या आप इस जॉइंट ऐसा काम करते हैं, यानी कि आप देखोगे ज्यादातर जो फौजी लोग होते हैं या जो एथलीट होते हैं, अगर उन्होंने सही से ध्यान नहीं रखा तो बहुत ज्यादा संभावना होती है उनको ये ऑस्टियोआर्थराइटिस होने की। ठीक है, क्योंकि उनका दौड़ भाग का ही काम होता है। आगे आते हैं रूमेटाइड आर्थराइटिस, कहीं ना कहीं सेम ही है, थोड़ा सा अंतर आता है। रूमेटाइड में क्या हो गया, ये जो था पहले वाला वो अपने आप ऑटोमेटिक हो रहा है। रूमेटाइड में क्या हो गया, दिक्कत आ गई थोड़ी सी, हमारा जो इम्यून सिस्टम था खुद का, ठीक है, rheumatoid arthritis is an auto immune and inflammatory disease. खुद हमारा इम्यून क्या करता है, यहाँ पे इसको खा डालता है, कार्टिलेज वगैरह जो थे सेल, और इन्फ्लेमेटरी डिजीज है that causes the body's immune system, जिसकी वजह से जो बॉडी इम्यून सिस्टम होता है अटैक करता है हेल्दी सेल्स मिस्टेकनली, गलती से हेल्दी सेल्स खा जाता है हमारे, लीडिंग टू इन्फ्लेमेशन, और जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन होता है, पेनफुल स्वेलिंग, सूज जाता है जो अफेक्टेड एरिया होता है। तो देखो क्या हो गया, ये नॉर्मल था, अब देखो बोन लॉस, बोन भी लॉस कर गई, थिक एंड साइनोवियल मेम्ब्रेन, जो साइनोवियल मेम्ब्रेन थी वो मोटी सी हो गई, तो सूजन आ जाती है। ठीक है, साइनोवियल मेम्ब्रेन देख रहे हो पतली सी है, और इरोडेड कार्टिलेज, कार्टिलेज ही गायब हो गया, पूरी हड्डियाँ मिल गई आपका। अरे भैया बहुत हालत खराब हो जाती है, इतना दर्द होता है ना इसमें भी बहुत ज्यादा, इसमें तो पूरी हड्डी देखो मिली जाती है आकर के, आपका चलना दूभर हो जाता है। क्लियर है, आगे आते हैं। It can attack multiple joint, ये आपकी बॉडी में कई सारे joints पे एक साथ अटैक कर सकता है at once, usually the hand, हाथ का, रिस्ट का, नीज, घुटने का, and damage the joint tissue, जो जॉइंट के टिश्यूज होते हैं उनको डैमेज कर देता है, लीडिंग टू क्रोनिक पेन, बहुत बेहताशा पेन होता है, लैक ऑफ बैलेंस और इंस्टेबिलिटी, आप बैलेंस करना, खड़ा होना मुश्किल हो जाता है, एंड डिफॉर्मिटीज आ जाती है, डिफॉर्मिटीज मतलब शेप, शक्ल बदल जाती है हड्डियों की। Signs of rheumatoid arthritis including pain and stiffness, दर्द होगा सिम्टम में और अकड़न आ जाती है, इन मल्टीपल जॉइंट, एक साथ कई सारे जॉइंट्स में दिक्कत आ सकती है, as well as tenderness and swelling, है ना, वो चीज वहां पे मुलायम हो जाएगी, टेंडर टूट फूट सकती है और स्वेलिंग, सूजन आ जाएगी। इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, ध्यान रखना।
This will occur symmetrically on both side of the body. Body के दोनों साइड, इस वाले जॉइंट में तो इस वाले जॉइंट में हो सकता है, लाइक इन बोथ रिस्ट, दोनों रिस्ट में हो सकता है, और बोथ नीज, दोनों घुटनों में एक साथ हो जाएगा, हो सकता है। Other symptoms are weight loss, body का वजन कम होगा, बुखार आएगा, थकान ज्यादा लगेगी और वीकनेस ज्यादा लगेगी, ये दूसरे सिम्टम्स है, ठीक है। While the primary cause of disorder is unknown, primary cause तो पता ही नहीं, अननोन है। फैक्टर लाइक एज, जेंडर की ऑटोइम्यून क्यों हो गया ये तो पता ही नहीं है, लेकिन फिर आगे जो, अ, कड़ियाँ जोड़ी गई हैं, जांचा गया है, उसमें एज, जेंडर, जेनेटिक्स है ना, एज है, जेंडर है, जेनेटिक्स, जेनेटिक्स मतलब आपका कोई फैमिली हिस्ट्री हो सकती है, एक्सपोजर टू स्मोकिंग, आप स्मोक कर रहे हो, मोटापा, obesity have link to an increase risk of contracting it, ठीक है ना। इन लोगों में ज्यादा दिक्कत हो जाती है या होने की संभावना होती है ऑटोइम्यून डिजीज वाला ये osteo, sorry rheumatoid arthritis. Clear है बातें? अब आते हैं गाउट। गाउट आजकल बड़ा कॉमन है, गाउट सुना होगा, गठिया कहते हैं लोग, ठीक है। जो जॉइंट होता है हमारा, वहाँ पर आकर के देख रहे हो ये यूरिक एसिड, यूरिक एसिड हमारी बॉडी में प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म से बनता है, प्रोटीन होता है, प्रोटीन से प्यूरिन बनता है, प्यूरिन से फिर क्या होगा, मेटाबॉलिज्म होता है और यूरिक एसिड बनता है। अगर हमारी किडनियाँ सक्षम नहीं रह पाती या किसी और कारण से किडनी यूरिक एसिड को बॉडी से बाहर फिल्टर नहीं कर पा रही है, तो वो यूरिक एसिड बॉडी में बढ़ने लगता है और joints पर आकर के जमा होने लगता है, ठीक है। जॉइंट कुछ कहीं कहीं भी हो सकते हैं, बहुत ज्यादा कॉमन है कि पैर के अंगूठे पर अफेक्ट करता है सबसे ज्यादा ये। क्लियर है? आगे आते हैं। Gout is a common form of inflammatory arthritis marked by intense pain, है ना, कॉमन फॉर्म है, इसमें इंफ्लेमेटरी हो जाता है, आर्थराइटिस मतलब जॉइंट की जो प्रॉब्लम है, बहुत तेज दर्द होता है and caused by too much uric acid. ये वन मार्क्स क्वेश्चन बनता है तुम्हारा इन द बॉडी. बॉडी के अंदर यूरिक एसिड की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। Uric acid crystal buildup, uric acid crystal के बिल्डअप हो जाते हैं, ठीक है, इकट्ठे होने लगते हैं बॉडी में, और सॉरी इन द joints में, joints में and surrounding tissues in the body. Joints और उसके आसपास में यूरिक एसिड क्रिस्टल देखा हमने, ये यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स क्या हो गए हैं, जमा होने शुरू हो गए हैं। This disorder typically affect one joint at a time, ये एक बार में एक ही जॉइंट को अफेक्ट करता है। Usually the one connecting the big toe, और खास करके आमतौर पर जो बड़ा टो होता है यहां पर, इसको ज्यादा अफेक्ट करता है ये। सिम्टम्स क्या है, बहुत दर्द होगा, सूजन आ सकती है, रेडनेस हो सकती है, हीट, गर्माहट सी महसूस हो सकती है। रिपीटेड इंस्टेंसेस ऑफ गाउट में लीड टू गाउटी आर्थराइटिस, बार बार अगर ऐसा होगा तो गाउटी आर्थराइटिस हो जाती है, और सीवियर फॉर्म ऑफ आर्थराइटिस, ये एक बहुत ही सीवियर फॉर्म होती है आर्थराइटिस की। रिस्क फैक्टर में कौन कौन है, जेंडर, मोटापा, सर्टन हेल्थ कंडीशन, कुछ हेल्थ कंडीशंस होती हैं, ठीक है, use of certain medication like diuretics, और डायूरेटिक्स का इस्तेमाल ज्यादा कर रहे हो, and increase intake of alcohol, अगर अल्कोहल ज्यादा पी रहे हो, और हाई फ्रक्टोज फूड, ज्यादातर तो आजकल देख लो जो लोग दारू पी रहे हो उनको यूरिक एसिड मिलेगा मिलेगा। हाई फ्रक्टोज फूड, फूड में फ्रक्टोज बहुत ज्यादा है, एंड Fructose food and drink and a purine rich diet, बता रहा था ना प्यूरिन, ठीक है ना, तो जिनके अंदर प्यूरिन पाया जाता है, दालें वगैरह कुछ होती हैं, उनको डॉक्टर खाने से कई बार मना कर देते हैं। तो किन के अंदर ज्यादा होने की संभावना है जो लोग ये इस्तेमाल करते हैं, क्या सिम्टम्स हैं इसके, ठीक है। अब आते हैं बर्साइटिस, जो तुम लोगों ने शायद पहली बार सुना होगा। तो मैंने बताया बरसा, बरसा क्या होता है, पाउचेस से होते हैं ये, नॉर्मल ओलेक्रोनन बरसा जहां पे ये रहता है, ठीक है ना, ये पाउचेस से होते हैं। ये क्या करते हैं, एक तरह से कशन का काम करते हैं हमारे लिए। यहाँ पे देखो कितने सारे बरसा है, एक बरसा यहाँ पर है, एक पटेला के पास है, एक ये है, एक ये है, कई सारे बरसा है यहाँ पर। अब this disorder is characterized, this disorder is characterized by the inflammation of the bursa. Bursa क्या है? Bursa is the small fluid filled sac, एक छोटा सा फ्लूइड का भरा हुआ थैली होती है, ठीक है, that serve as the cushion, जो गद्दी का काम करती है between the bones and the other moving part. Bone और दूसरे मूविंग पार्ट के बीच में गद्दी का काम करती है, जैसे कि बोन और मसल के बीच में, ठीक है, बोन और टेंडन के बीच में, joints के बीच में या स्किन के बीच में, बोन और स्किन के बीच में, तो एक तरह से गद्दी का काम करती है ये, ठीक है। अब इसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है, फ्लूइड फील्ड है, अब हो क्या गया है, द बर्सा में टर्न रेड, ये रेड हो जाती है and increase in fluid content, और इसके अंदर का फ्लूइड बढ़ जाता है, लीडिंग टू पेनफुल स्वेलिंग, और ये सूज जाती है, फूल जाती है और दर्द होता है। Bursitis is caused by overuse और an increase activity level involving the joint. जब जॉइंट की एक्टिविटी को बहुत ज्यादा बढ़ा दोगे या कोई ऐसी काम कर रहे हो जिसमें जॉइंट का बहुत ज्यादा काम हो रहा है, तो उस केस में बर्साइटिस हो सकती है। बर्साइटिस मतलब inflammation of bursa. Trauma और complication from rheumatoid arthritis, complication हो जाए या ट्रॉमा हो जाए इसका, रूमेटाइड आर्थराइटिस का, गाउट का, यानी कि अगर तुमको रूमेटाइड आर्थराइटिस है, गाउट है या इंफेक्शन हो गया है, may also be a culprit, इसकी वजह से भी बर्साइटिस हो सकती है, ठीक है। ऑल दो यद्यपि there are cases of bursitis, यहाँ पे बहुत से केसेस हैं बर्साइटिस के, where no cause can be determined, ऐसे बहुत से केस हैं बर्साइटिस के जहां पे नो कॉज, कोई भी कारण अभी तक पता नहीं चला है, हो गया बस, ठीक है। सिम्टम्स की बात करें, इंक्लूड पेन एंड टेंडरनेस, वहां की चीज सॉफ्ट हो जाती है, दर्द होगा, when pressing around the joint, है ना, जब प्रेस करते हैं तो पिचक सा जाएगा, ठीक है, हार्डनेस आ जाती है, एंड एकिस, एकिस मतलब दर्द होगा, ठीक है, when moving the afflicted joint, जो जॉइंट अफेक्टेड है वहां पे चलेंगे तो वहां दर्द होगा, एंड स्वेलिंग होगा, वार्म्स गरम गरम सा लगेगा, रेड हो जाएगा, लालपन आएगा ओवर द जॉइंट, जॉइंट के ऊपर गर्माहट सी लगेगी, लालपन हो जाएगा, ठीक है, और चलने में दर्द वगैरह होगा। तो ये सारे सिम्टम्स किसके हैं, बर्साइटिस के। तो ये कुछ कॉमन कॉमन हमने जॉइंट को डिटेल में पढ़ा है, ठीक है, और वो सारे जो ऊपर थे वो सारे क्या थे, तमाम जॉइंट के डिसऑर्डर थे, बारह तेरह जो हमने देखे थे। क्लियर है। अब ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन क्या है इसका, ये जॉइंट है, ठीक है, तो जॉइंट में तो बड़ी दिक्कत रहती है, इसकी कोई ऐसी हार्ड एंड फास्ट नहीं होता है गोली खा ली और ठीक हो गया।
तो देखो यहाँ पर ट्रीटमेंट प्रिवेंशन में क्या है, treating various bone and joint disease will depend on their nature. ये डिपेंड करेगा कि उसके नेचर के ऊपर। जैसे कि फ्रैक्चर विल नीड इमरजेंसी, अगर फ्रैक्चर है तो उसको इमरजेंसी चाहिए, ठीक है, मेडिकल इमरजेंसी चाहिए ना, इमरजेंसी मतलब तुरंत ट्रीटमेंट करना है हमको। And if the injury is severe, अगर फ्रैक्चर बहुत सीवियर है तो हमको उसकी सर्जरी भी करनी पड़ सकती है। Same condition other disorder में require surgery as well as medication for less severe और क्रोनिक एफ्लिक्शन, ठीक है ना। अगर जो जॉइंट होते हैं उसमें भी क्या होता है, आजकल देखा ना पैर में आर्थराइटिस होता था, काट करके जॉइंट में वो आ-, आजकल आर्टिफिशियल joints आ रहे हैं, तो joints में भी यही कहानी है, सर्जरी की जरूरत पड़ सकती है। और अगर कहानी लेस सीवियर है, बहुत ज्यादा कंडीशन नहीं बिगड़ी है, तो हम मेडिकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ब्रेसिंग, ब्रेसिंग मतलब ना लोहे का हेल्प लेना, ऑर्थो विजिट्स, फिजिकल मेडिकेशन, ठीक है ना, पैर में ऐसे सपोर्ट के लिए बांध देते bracing, medical rehabilitation and lifestyle and behavioural changes. Lifestyle को चेंज करेंगे, खाने पीने में चेंज करेंगे, थोड़ा सा एक्सरसाइज को लेके आएँगे अपने रूटीन में, ठीक है। Also recommended in most cases living a healthier lifestyle. ज्यादातर केस में क्या है, एक healthier lifestyle is the best one can do to prevent the onset of these condition. एक हेल्दियर लाइफस्टाइल, आप वो सब चीजें छोड़ दें खाना पीना करना जिनकी वजह से आपको दिक्कत हो सकती है। अगर आपको लगता है कि आपके माँ बाप को हड्डियों की दिक्कत है तो बहुत ज्यादा संभावना है कि आपको भी एक टाइम पे जाकर के हो जाएगी। Eating a well balanced diet, engaging in regular exercise, है ना, अच्छी डाइट खाओ, रेगुलर एक्सरसाइज करो, getting the recommended doses of vitamin and mineral, जो विटामिन मिनरल्स है उनको लो, can go a long way in strengthening and maintaining one's bones and joint, ठीक है ना। हम इस तरह से लंबे, आ, लंबी दौड़ दौड़ सकते हैं मजबूत करने के लिए और मेंटेन करने के लिए बोन्स और जॉइंट को, है ना, इंग्लिश ऐसी लिखी जाती है, ठीक है। तो ट्रीटमेंट प्रिवेंशन कुछ खास नहीं था, मेन हमको समझना था कि हमें डिसऑर्डर है क्या, कैसे हो जाते हैं, ठीक है। ओके, ये अपना mind nurture आ गया अब। ओके, तो joints देखा तुम लोगों ने, थोड़ा सा ये चैप्टर बियॉन्ड गया है, बियॉन्ड इन द सेंस यहाँ पे बियॉन्ड वैसा कुछ है नहीं, लेकिन टर्म्स बहुत ज्यादा तुमको डिफिकल्ट लगे होंगे। आराम से पढ़ना, एक हिदायत दूँगा इसको, एक बार में अगर समझ में नहीं आया है तो अभी देख लिया है, पाँच छह घंटे बाद या चौबीस घंटे बाद इस लेक्चर को वापस रिपीट जरूर कर देना। और अगली बार जो जो टर्म्स यहाँ समझ में नहीं आए तो उनको साथ में लेके बैठना, पक्के से आ जाएगा। फ्लो चार्ट जो स्टार्टिंग मैंने बताया था, पूरा एक फ्लो चार्ट बना लें, एक किसके नीचे क्या है, कौन कौन कैटेगरी है, एक एक, आ, एक एक लाइन की उनकी डेफिनेशन भी याद कर लें, ठीक है ना। बात बाकी हम तो यहाँ पर हैं ही, ठीक है, आपको पढ़ा ही रहे हैं, आपको ही पढ़ना है। mind nurture ऐप भी यहाँ पर है, मेरा नंबर भी यहाँ पर है, कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल करो और पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.